हेलो, मैं doctor N K Agarwal, head department forensic medicine, university of Delhi बोल रहा हूँ। आज मैं आप सबके सामने WITNESS या वर्ड साक्षी के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ, जो कि यूजुअली COURT में विभिन्न प्रकार के केसेज में प्रोड्यूस किए जाते हैं। WITNESS किसे कहते हैं? WITNESS वो व्यक्ति होता है जिसने कभी भी किसी घटनाक्रम को या किसी चीज़ को खुद एग्जामिन किया है, अपनी आंखों से देखा है, परसीव किया है या हियरसे से उसको कुछ पता लगा है, उसके बेसिस पे या उस पर EXPERT ओपिनियन दे सकता है। उसके बेसिस पे वो COURT में जाके कुछ बताना चाहता है और उसको COURT द्वारा कॉल बुलाया जाता है। WITNESS यूजुअली दो तरह के होते हैं, एक तो COMMON WITNESS और EXPERT WITNESS. COMMON WITNESS वो WITNESS है जिसने कि खुद घटनाक्रम को या व्यक्ति को एग्जामिन किया होता है। जैसे कि कोई घटना कहीं भी हुई है, वो वहाँ से गुजर रहा है या उसने किसी से सुना है, वो उस घटनाक्रम को नरेट करना चाहता है। जैसे डॉक्टर्स को भी हम कई बार COMMON WITNESS कहते हैं। जब कोई एमएलसी केस उनके पास आता है या कोई पुलिस केस उनके पास आता है, उसके बाद जब वो उसको एग्जामिन करते हैं और उसकी फाइंडिंग्स लिखते हैं कि वो उसके शरीर पे किस भाग पे कौन सी चोट किस सेंटीमीटर की है, क्योंकि उस भाग का बताना और चोट की लंबाई बताना एक COMMON आदमी भी कर सकता है, तो वो COMMON WITNESS का काम करता है। वेयर दूसरे तरीके के WITNESS होते हैं जिन्हें हम EXPERT WITNESS कहते हैं। EXPERT WITNESS वो व्यक्ति होता है जो दूसरों के द्वारा दी गई फाइंडिंग्स के बेसिस पे कुछ इंटरप्रिटेशन करके उसके फैक्ट्स बता सकता है। और इसमें कई तरह के एक्सपर्ट्स होते हैं, मान लीजिए फिंगरप्रिंट EXPERT है, डॉक्टर्स हैं, हैंड राइटिंग EXPERT हैं, डिफरेंट टाइप ऑफ एक्सपर्ट्स होते हैं। और इन एक्सपर्ट्स को यूजुअली COURT में जाकर सत्यापित करना पड़ता है कि उन्होंने ये फाइंडिंग्स देख के ये निर्णय दिया है। डॉक्टर जब भी COURT में बुलाया जाता है वो बोथ COMMON और EXPERT WITNESS का काम करता है। COMMON WITNESS मेरा कहने का मतलब ये है, जब वो किसी केस को एग्जामिन करता है, जैसे कि मैंने बताया, उसकी चोटों की, उसकी इंजरीज की डायमेंशंस बताता है, किस बॉडी पार्ट पे है वो बताता है, वो COMMON WITNESS होती है। लेकिन जब वो ये बताता है कि ये चोटें किस प्रकार के हथियार से की गई होंगी और किस प्रकार की ये इंजरीज हैं, कि सिंपल है, ग्रीवियस है, तब वो EXPERT WITNESS का काम करता है। इसके अलावा एक और तरह का WITNESS होता है जिसको हम HOSTILE WITNESS कहते हैं। वो यूजुअली उस तरह का WITNESS होता है जिसको जब COURT में बुलाया जाता है तब तक वो फाइंडिंग्स से डिफरेंट चीज़ बताना चाहता है, वो एक साइडेड बात करना चाहता है, वो ये नहीं बताता COURT का सच क्या है। इस तरह का को किसी भी WITNESS को HOSTILE डिक्लेयर करने का काम COURT उसकी अपनी वो ऑब्जर्वेशंस के बेसिस पे करता है और उसी तरह के ऊपर बेसिस पे उस पर कंटेम्प्ट ऑफ COURT या किसी भी तरह का एक्शन लेना चाहे तो ले सकता है। तो आज मैंने आपको बताया कि WITNESS क्या होता है और कितने प्रकार का होता है। धन्यवाद।